आज आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ chicken curry की रेसिपी। ये बहुत सिंपल तरीके से बनती है, बट बहुत ज़्यादा tasty और मज़े की लगती है। झटपट बनने वाली रेसिपी है, आसानी के साथ बन जाती है। घर के मसालों के साथ इसे बना लेंगे, बहुत मज़े की लगती है। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक कर दें। तो चलिए मज़ेदार रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पर लिया मैंने एक पेन और अब इस पेन में डालते हैं तेल। तो यहाँ पर सौ एमएल तक तेल जो है इसमें ऐड कर दूँगी। तेल को गर्म होने देते हैं। तो यहाँ पर तेल हमारा गर्म हो चुका है तो इसमें डाल देते हैं आधा टी स्पून ज़ीरा, दो इलायची और दो टुकड़े दालचीनी के और इसका कलर हमें चेंज होने देना है। तो इसका कलर बदल चुका है तो वन टेबल स्पून इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देते हैं और इसे थोड़ा सा ब्राउन कलर का होने तक इसी तेल में इसे भून लेते हैं। तो ये देखिए अदरक लहसुन का पेस्ट हमारा ब्राउन कलर का हो चुका है। तो अब हम इसमें ऐड कर देते हैं बारीक कटी हुई प्याज, जिसे मैंने चॉपर में डालकर बहुत बारीकी के साथ चॉप कर लिया है। तो ये दो मीडियम साइज़ की प्याज है जो मैंने यहाँ पर ऐड कर दिया है। और अब इसे फिफ्टी परसेंट तक हमें भूनना है। तो ये हमारे फिफ्टी परसेंट तक भून चुका है, आधा प्याज हमारी भून चुकी है। तो अब इसी में हमें चिकन डाल देना है। तो आधा किलो चिकन है जिसे मैंने धो लिया है, ये यहाँ पर ऐड कर देते हैं। और अब चिकन के साथ ही हमें इस प्याज को भूनना है। तो प्याज और चिकन जो है यहाँ पर साथ साथ भून जाएंगे। तो ये देखिए प्याज और चिकन हमारा भुन गया है, इसका सारा कलर चेंज हो गया है और तेल भी नज़र आने लगा। तो उसमें डाल देते हैं, ये मैंने ग्रेट करके टमाटर ले लिया है, आप चाहें तो इसका पेस्ट भी डाल सकते हैं। तो एक मीडियम एक बड़ी साइज़ की टमाटर मैंने यहाँ पर ऐड किया है। अब इसी के साथ कुछ मसाले डाल देते हैं, जिसमें वन टेबल स्पून धनिया पाउडर है, वन टीस्पून ज़ीरा पाउडर है, वन टीस्पून गरम मसाला पाउडर, वन फोर टी स्पून काली मिर्च पाउडर, हाफ टी स्पून चाट मसाला है, वन टीस्पून लाल मिर्च पाउडर है और वन टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, वन फोर टी स्पून हल्दी पाउडर है। ये मसालों को हमें यहाँ ऐड कर देना, साथ ही इसमें नमक डाल देते हैं स्वाद के अनुसार। और अब मसालों को यहाँ पर भून लेना है टमाटर के साथ। तो अच्छी तरीके से मसालों को भूनना है। मसाले हमारे यहाँ पर अच्छी तरीके से भुन गए हैं और इसका कलर भी बहुत अच्छा आ गया है। तेल भी देखिए सेपरेट हो गया है। तो इस तरीके से हमें भूनना है। तो हमारा ये चिकन और मसाला भुन चुके हैं। तो अब इस स्टेज पर आकर हमें यहाँ पर दही डाल देना है। तो 100 ग्राम मैंने यहाँ पर दही ऐड कर दिया है और दही को भी इसी के साथ में हमें भून लेना है। तो दही को उस वक्त तक हमें इसमें पकाना है जब तक कि दही का कच्चापन ख़त्म ना हो जाए और सारा पानी जो इसका ड्राई ना हो जाए। तो ये देखिए दही का पानी ड्राई हो चुका है और दही हमारी अच्छी तरीके से भुन गई है। तो अब हम इसमें ऐड कर देते हैं पानी। तो ग्रेवी बनाने के इसमें पानी, तो मैंने यहाँ पर गर्म पानी ऐड कर दिया है। तो जैसे भी आप ग्रेवी रखना चाहें वैसा पानी आप ऐड कर सकते हैं। गर्म पानी डालें, इससे जो है सालन बहुत अच्छा बनता है। और अब इसे चला लेते हैं। तो इसे अच्छी तरीके से मिला लें। थोड़ा पानी मैं यहाँ पर और ऐड कर दूँगी ताकि चिकन भी पकेगा और हमें ग्रेवी भी इसमें रखनी है।
तो यहाँ पर मैंने अच्छी तरीके से इसे मिला लिया है और अब इसे कवर कर देते हैं और पकने के लिए छोड़ देते हैं। तो आइए इसे चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए अच्छी तरीके से जो है यहाँ पर हमारे चिकन भी पक चुके थे और ग्रेवी भी हमारी गाढ़ी हो चुकी थी। तो अब उसमें डाल देते हैं वन टेबल स्पून जिसे कसूरी मेथी जिसे मैंने सेक लिया है, इसे क्रश करके डाल दी। साथ ही यहाँ पर धनिया का पत्ता भी ऐड कर देते हैं और इसे अच्छी तरीके से मिला लेते हैं। इसे मिला लें और इसके बाद इसका फ्लेम ऑफ कर देते हैं और हम करते हैं इसकी प्लेटिंग। तो ये देखिए यहाँ पर मैंने इसे निकाल लिया है। ऊपर से गार्निश करें धनिया के साथ। बहुत मज़े की बनती है, झटपट बनने वाली रेसिपी। आप इसे चावल के साथ, नान के साथ, रोटी के साथ भी सर्व कर सकते हैं, बहुत अच्छी लगेगी। रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और मेरी वीडियो को शेयर करें। मिलते हैं।